Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं प्रतिभा Kanpur kitchen एंड ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Friends, आज मैं आपके साथ cooker में baigan भूनने का बहुत ही आसान सा तरीका share karne wali hu. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। Friends, यहाँ पर मैंने तीन baigan लिए हुए हैं। ये बहुत ज़्यादा बड़े baigan नहीं है, मीडियम साइज के baigan हैं। इनमें हम चाकू से कट लगा देंगे। तो नॉर्मल जब हम वैसे भी baigan भूनते हैं तो इनमें कट लगा देते हैं। इसी तरीके से हम सेम प्रोसेस करेंगे। ये इस तरीके से हमने इसमें छोटा सा कट लगा दिया हुआ है। तो सभी baigan में हम इसी तरीके से कट लगा देंगे। अब हम इसमें हल्का सा तेल लगाएंगे। तेल लगाने से इसका छिलका बहुत ही आसानी से उतर जाता है। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लगाया हुआ है। आप सरसों के तेल की जगह कोई और तेल भी लगा सकते हैं, जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज करते हैं। ये देखिए Friends, मैंने इसमें अच्छे से तेल लगा दिया हुआ है। अब हमने यहाँ पर एक cooker लिया हुआ है और ये baigan हम इस cooker में डाल देंगे। एक छोटी चम्मच हम इसमें तेल डाल देंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है, बस हम एक छोटे चम्मच तेल डालेंगे। अब हम गैस का, इसका ढक्कन लगा देंगे cooker का और इसकी जो ढक्कन की रबड़ है उसे हम निकाल देंगे। ये देखिए Friends, मैंने रबड़ को निकाल दिया हुआ है। अब हम ढक्कन लगा देंगे, इसमें गैस ऑन कर देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। ये देखिए Friends, तीन चार मिनट हो गए हैं और तीन चार मिनट बाद हम इसे हल्का सा इस तरीके से हिला देंगे, जिससे baigan थोड़ा सा इधर उधर हो जाएंगे और ये चारों तरफ से अच्छे से पकेंगे। या आप चाहें तो इसका ढक्कन बीच में खोल लें। तो तीन चार मिनट बाद मैंने इसका ढक्कन खोल लिया हुआ है। अब हम इसे टर्न कर देंगे। ये देखिए, एक साइड से ये baigan अच्छे से पक रहे हैं, तो हम पलट देंगे दूसरी साइड में। इसी तरीके से हम एक दो बार करेंगे और एक दो बार करने में ही ये baigan बहुत अच्छे से पक जाते हैं। अब हम फिर से ढक्कन लगा देंगे और फिर से तीन चार मिनट बाद हम चेक कर लेंगे। तो इस तरीके से लगभग सात आठ मिनट में ये baigan बन के तैयार हो जाते हैं, बहुत अच्छे से पक जाते हैं। आप देख सकते हैं Friends, baigan कितने अच्छे से भुन गए हैं और cooker भी बिल्कुल भी नहीं जला है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारे बैगन कितने अच्छे से पक गए हैं। तो ये बहुत आसान है cooker में बैगन पकाना, तो आप चाहें तो इसे ज़रूर ट्राई करें। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक की बटन को ज़रूर हिट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर से मैं आपके लिए कोई नया वीडियो लेके आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।